फटाफट शेयर कर दो बच्चों जल्दी जल्दी से। 13.4 होगा आज, exercise 13.4 class ninth की NCERT mathematics आप पढ़ रहे हैं, आपकी क्लास का समय हो चुका है। क्वेश्चन नंबर पहला देखिए क्या कह रहा है, जब तक अन्यथा ना कहा जाए, pi equal twenty two upon seven लीजिए। Exercise 13.4 class ninth NCERT mathematics, Hindi English medium सभी के लिए है, कोई इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न त्रिज्या वाले गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। मैं इसका इंग्लिश में भी पढ़ के सुनाऊंगा, आप ध्यान से सुन लीजिए। Find the surface area of sphere of radius, find the surface area of sphere of radius, यानी जो ये, अ, रेडियस दिए गए हैं इन पर आपको क्या करना है, surface area फाइंड करना है, सी एस ए फाइंड करना है। तो फर्स्ट पार्ट क्या दिया है बाबू, लिख लो फटाफट। अ, फर्स्ट इसमें रेडियस दिया है आर इक्वल 10.5 सेंटीमीटर। क्या है ये, कौन सा फिगर है, सरफेस है, सरफेस तो है ही, स्फेयर है, गोला है, ठीक है। फार्मूला लिखिए फटाफट, एक ही फार्मूला होता है, टी एस ए इक्वल, लिख लीजिए कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर गोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर means T S A equal four pi R square. क्यों यही होता है, कुछ और होता है, है ना भैया? रख दो सारे मान, मान पुट करिए फटाफट बिना देर करे हुए। फोर इंटू पाई, पाई का मान twenty two upon seven, R का वैल्यू आपको पता है कि टेन पॉइंट फाइव दिया था ऑलरेडी, कोई डाउट किसी को नहीं। स्क्वायर है इसलिए इसको हम ten point five into ten point five two time करेंगे, मतलब दो बार। अब इसको तो हल करना आप लोगों को आता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। इसका मल्टीपल करोगे 88 हो जाएगा अपान सेवन इंटू, देखो बेटा इनको आप काट सकते हो, अ, चाहे तो यहीं काट लो, पहले रुक जाओ अभी मत लिखो। सात से काटोगे तो सात एक कम सात और सात बचे पैंतीस, one point five. One point five का इसमें गुणा कब करोगे ना तो कितना आएगा पता है तुम्हें? नहीं पता है, करके देखो। पंद्रह दशमलव सात पाँच आएगा लगभग। कितना आएगा? पंद्रह दशमलव सात पाँच। तो ये आपका एटी एट इंटू ये पंद्रह दशमलव सात पाँच, मल्टीपल करके देख लो आपका तेरह सौ छियासी आएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। इसमें किसी को कोई डाउट है? नहीं ना? देखो बच्चों मल्टीपल करना तुम्हें आना चाहिए। 1.5 मतलब 15 का 105 में गुणा कर लो भाई, पंद्रह पचे पचहत्तर, पाँच हासिल सात, और सात यहाँ लिख दिया, पंद्रह कम पंद्रह हो गया, दो अंक पे दशमलव लगा दिया, फर्स्ट पार्ट हो गया डन।
सेकेंड पार्ट देखो बेटा, इसी में दिया है रेडियस 5.6 सेंटीमीटर। चलो उसको भी रख देते हैं, सिर्फ़ रेडियस मिटाओ यहाँ से बस। सेकेंड पार्ट देखो मगर प्यार से, ये सेकेंड पार्ट है, ये 5.6 सेंटीमीटर दिया बाबू 5.6 10.5 की जगह आप 5.6 रख दोगे हर जगह बस, और कुछ नहीं। मान रख लोगे ना सभी कि बताऊँ मैं इसको भी? चलो बता ही देता हूँ। पाई का वैल्यू हो गया, आर की जगह पे 5.6 point six into five point six, okay, no doubt. इसे काटोगे सात अठे छप्पन, ज़ीरो पॉइंट एट आ जाएगा ना, क्यों भैया सही जा रहा है ना? गुणा कर लो, ये एटी एट हो जाएगा। ये आपका आठ से गुणा कर लो, आठ छंग अड़तालीस का आठ हासिल आया चार, और आठ पंचे चालीस, चार चौवालीस, और दो अंक पर दशमलव लग जाएगा, फोर पॉइंट फोर एट आएगा समथिंग। क्यों, करके देख लो भाई, कर लोगे ना? अरे यार <coughs> आठ छंग अड़तालीस, आठ हासिल चार, आठ पंचे चालीस, चार चौवालीस, दो अंक पर दशमलव लग गया। बेटा इनको भी गुणा कर लो आप तो थ्री नाइन फोर आएगा, कर लोगे ना? कितना आएगा? Three nine four point two four something यही आएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। सेकेंड पार्ट भी हो गया डन, लिख लीजिए इसका। अगला तीसरा पार्ट पे चलते हैं, जहाँ पर रेडियस 14 दिया है, आर का मान 14 रखना है। इसमें क्या करोगे बच्चों, इसमें भी वही करना है जो अभी तक करते आए हो। जहाँ पर आर दिया वहाँ पर one four fourteen into one four fourteen, यही करोगे। इंक ज़्यादा हो गई तो बहने लगी है, कम रहे तब वो नहीं सही है, क्या करूँ मैं भाई। सात से काट दो, सात दूना चौदह, ये हो जाएगा बाईस दूना एटी एट इंटू चौदह दूना अट्ठाईस। इनका गुणा करके देख लो बेटा, छः सौ सोलह आएगा क्या? नहीं मुझे गलत लग रहा है कुछ ये। सात दूना चौदह, ठीक है, चौदह दूना अट्ठाईस, यार ये मुझे लेकिन कुछ गड़बड़ लग रहा फिर भी, क्यों कहाँ गड़बड़ आ रहा है? एक मिनट, क्या दिया इसमें देखो, रेडियस ही तो इसमें भी दिया है ना, कुछ और दिया, ठीक तो है फिर, ठीक है कोई दिक्कत नहीं। तो ये आएगा आपका चौबीस सौ चौंसठ सेंटीमीटर का स्क्वायर। इस तरह से बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट डन हुआ, कंप्लीट हुआ। आप क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन लिख लीजिए, जल्दी करिए, आगे बढ़ें, फास्ट करिए, बहुत जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कमेंट के पीछे बिल्कुल ना पड़े। बच्चों एक महत्वपूर्ण सूचना है, क्लास का टाइम आप स्क्रीन पे देख लो पहले, कौन सी क्लास कब होती है। चार क्लासें इस समय यूट्यूब पे फ्री होती हैं। समय लिखा गया साइड में, आगे क्लास का नाम लिखा है, देखो जल्दी देखो, स्क्रीनशॉट लो फटाफट।
ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और आप जो देख रहे हो ना, ये इन्फॉर्मेशन है पच्चीस जून से, पढ़ लीजिए पूरा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्या लिखा है। पच्चीस जून से सारी क्लासें pvrstudy चैनल नंबर तीन पे चलेंगी। अगर पच्चीस जून हो चुका है तो आप इसी चैनल पे आओ फिर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने के पहले, थर्ड नंबर नहीं, पहले सेकंड। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए क्या कह रहा है। निम्न व्यास वाले गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इसमें भी क्या करना है बाबू, पृष्ठीय क्षेत्रफल इसमें भी फाइंड करना है, बशर्ते इसमें व्यास दिया है, मतलब डायरेक्ट रेडियस नहीं दिया है, आपको रेडियस फाइंड करनी है, बस इतना ही अंतर है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, हम रेडियस निकाल लेंगे, जाता क्या है, चलो देखो बेटा इसमें दिया है डी बराबर फोर्टीन एंड डी बराबर ट्वेंटी वन, चलो निकाल लो। अगर डी दिया है तो यहाँ से आर निकाल लोगे, आर इक्वल होता है डी अपान टू, ये फोर्टीन अपान टू यानी ये आ जाएगा सेवन सेंटीमीटर। यहाँ से आप फार्मूला लगाओगे total surface area of sphere, लिख लो T S A of sphere, S P H E R E, Hindi वाले लिख लेंगे। गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, हिंदी में लिख लो, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, सूत्र वही लगाओगे, फोर पाई आर का स्क्वायर, फोर इंटू पाई का मान twenty two upon seven, R का मान सेवन आया है, स्क्वायर है तो दो बार कर लोगे, एक कट जाएगा, ये एटी एट इंटू सेवन आ जाएगा, सेवन से मल्टीपल कर लोगे बाबू, नीचे लिख दो सात अठे छप्पन, पाँच सात अठे छप्पन पाँच इकसठ, ये सेंटीमीटर का स्क्वायर आ जाएगा। कोई डाउट नहीं, नो डाउट। सेकंड पार्ट देखिए इसका, सेकंड पार्ट में देखो बेटा रेडियस दिया गया ट्वेंटी वन, कितना दिया है, ट्वेंटी वन दिया ना। आओ सेकंड पार्ट को इधर साइड में ऐसे हल कर देते हैं, यहाँ पे आर निकालोगे बेटा तो ट्वेंटी वन अपान टू आ जाएगा, क्योंकि रेडियस जो है वो डायमीटर का हाफ होता है ना। इसमें भी लिख लो T S A of sphere, गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर फोर पाई आर का स्क्वायर, फोर इंटू पाई का value twenty two upon seven, R का मान twenty one upon two into twenty one upon two, क्यों? क्योंकि आर का वैल्यू ही आया है। रख दीजिए, सात से कट जाएगा, सात तरीके इक्कीस, दो से काट दीजिए ग्यारह आ जाएगा, इस दो से कट जाएगा दो आ जाएगा, ग्यारह तिहाई तैंतीस, हम्म, थर्टी थ्री को टू से मल्टीपल करोगे कितना आएगा भाई? कुछ गड़बड़ आ रहा है क्या मुझे लग रहा है, करके देखो तो एक बार यार, क्यों आ, देखो एक बार कहीं कुछ छूट रहा है क्या? कुछ नहीं छूट रहा है। तैंतीस हो जाएगा, ठीक है। ये ग्यारह दूना बाईस, तीन से गुणा करोगे छाछठ हो जाएगा, ऊपर ये ट्वेंटी वन बच रहा है, इक्कीस छक्का इसमें मल्टीपल कर लो बेटा, कर लो तेरह सौ छियासी आएगा, कर लोगे ना, कितना आएगा? तेरह सौ छियासी सेंटीमीटर का स्क्वायर। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं? नो डाउट, नहीं डाउट ना? चलो लिखो, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं तीसरा पार्ट इसका करता हूँ, ठीक है, जल्दी करिए, तीसरा पार्ट पे आगे बढ़ें, जल्दी करो भाई। देखो बच्चों थर्ड वाले में 3.5 मीटर दिया है रेडियस, रेडियस नहीं डायमीटर दिया ना भैया, ये डायमीटर दिया बाबू। तो आप इनका आर निकालोगे तो 3.5 पॉइंट टू हो जाएगा। ये आपके लिए होमवर्क होगा, आप इसे खुद से करना और उत्तर कमेंट करना, मुझे बताना। Question number first and second के सारे पार्ट कंप्लीट हो चुके हैं, किसी को कुछ कहना है तो बोलिए कमेंट में, जल्दी करिए। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए क्या कह रहा है, बहुत ही आसान है। थर्ड नंबर कह रहा है टेन सेंटीमीटर रेडियस दिया है और ये हेमीस्फेयर का टोटल surface area find करनी है, ठीक है। टेन सेंटीमीटर रेडियस दिया है और इसका टोटल surface area find करना है। क्या है ये? हेमीस्फेयर है, मीन्स अर्धगोला है। आइए बताता हूँ कैसे बनेगा, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है, एकदम आसान है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है बेटा, इसमें आप एक हेमीस्फेयर ड्रा कर लोगे ऐसे। हेमीस्फेयर जानते हो, अर्धगोला, यह ऐसे बना हुआ है, इसे तो तुम सब बहुत अच्छे से जानते हो, प्यार से कटोरे में भगोला, हाँ जानते हो ना। इसकी रेडियस टेन सेंटीमीटर है, मीन्स ये क्या है बाबू, ये दस सेंटीमीटर है, लाइन जो मैंने अभी ड्रा किया वो। कह रहा है कि इसकी टोटल surface area find कीजिए, लिख लो, T S A of hemisphere equal, T S A of hemisphere equal three pi R cube ना, स्क्वायर होता है, तो थ्री इंटू पाई का मान twenty two upon seven, R का मान आपका टेन दिया है तो टेन इंटू टेन हो जाएगा, मल्टीपल कर लो फटाफट। हम्म पाई का मान आप दशमलव में भी रख सकते हो, ऐसे भी रख सकते हो। अ, अगर दशमलव में रखोगे थोड़ा आसानी हो जाएगी हल करने में। काहे, देखो दशमलव में रखने पर आसानी ये हो जाएगी कि आप थ्री पॉइंट वन फोर इसको इसमें सौ से गुणा करोगे तो दशमलव जो है दो अंक भाग जाएगा, किधर बताता हूँ देखो, ये तीन चौक बारह हासिल एक और तीन एक कम तीन एक चार, तीन त्रिका नौ, दो अंक पर दशमलव होगा बेटा तो आपका ये हो जाएगा ऐसे, हाँ इसमें सौ हो जाएगा दोनों गुणा करके।
इसमें जब सौ से गुणा करोगे तो इसमें दो ज़ीरो पीछे और बढ़ जाएगा। फिर जो एक अंक पर दशमलव था, वो दशमलव तो एक अंक पर रहेगा, लेकिन पीछे फिर रहेगा। तो कुल मिलाकर के मैं पूरा दिखाई देता हूँ। नाइन फोर टू, ये डबल ज़ीरो। वन डिजिट पर पीरे पीछे फिर दशमलव लग जाएगा ना। दो अंक पर लगा यार, एक अंक पे कहाँ लगा है? एक मिनट रुको, सॉरी, यहाँ पे दो अंक पर डेसिमल था बाबू, तो यहाँ पे भी तो दो अंक पर डेसिमल होगा, तो नाइन पॉइंट फोर टू आना चाहिए ना ये, ठीक है। अब यहाँ पे भी टू डिजिट पे पॉइंट हो जाएगा, नाइन फोर टू सेंटीमीटर का स्क्वायर ही आंसर आ गया। इस तरह से आपका थर्ड नंबर क्वेश्चन भी पूरा होता है। किसी को कुछ कहना है तो बोल दो। बारह मिनट में तीनों क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। बेटा लिख लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो, जिससे कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए। कुछ भी डाउट है तो बोलो, बिल्कुल निसंकोच बोलिए फटाफट। नहीं ना, सब बात पक्की है ना? क्वेश्चन का SOLUTION पूरा दिख रहा है, कुछ छुपा नहीं है, दस तक ही है, यहीं तक लिखा है। क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करिए, ठीक है, खूब शेयर किया करिए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़े तभी मज़ा आएगा। क्लास का टाइम स्क्रीन पे देख लो, कौन सी क्लास कब होती है, यूट्यूब पे फ्री क्लास है। फोर नंबर आज पढ़ेंगे, ईमानदारी से देखिए, हिंदी में दिख रहा है, इंग्लिश में मैं पढ़ देता हूँ। इंग्लिश में क्वेश्चन सुनिए ध्यान से, हिंदी में नीचे दिख रहा देख लीजिए। कह रहा a radius of a spherical balloon increase from seven centimetre to fourteen centimetre as air being pumped into it. यानी एक गोलाकार गुब्बारा जिसमें हवा भरने पर उसकी जो त्रिज्या है वो सात सेंटीमीटर से बढ़ के चौदह सेंटीमीटर हो जाती है। Find the radius of surface area of the balloon balloon in the two cases. दो स्थितियों में बैलून का क्या करिए, आपको पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, ठीक है, इन दोनों स्थितियों में, मतलब पहले जब सात सेंटीमीटर थी तब, और जब बढ़ के चौदह सेंटीमीटर हो गई तब, दोनों स्थितियों में क्या करना है, इनका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है और उनका रेशियो फाइंड करना है, अनुपात ज्ञात करना है। चलिए लिखते हैं, लिखिए। छोटी त्रिज्या बराबर, देखिए साथियों पहले गुब्बारा छोटा था, फिर जब उसमें हवा भरी गई तो वो बड़ा हो गया, डबल हो गया। तो कुछ ऐसे इसे समझ सकते हो, जैसे मान लो अगर गुब्बारा गोला था, पहले इतना बड़ा था, तो इसकी रेडियस कितना थी बाबू, ये सेवन सेंटीमीटर थी। फिर इसमें हवा भरा गया तो ये गुब्बारा बड़ा हो गया, तो बड़ा हो गया तो इसकी रेडियस ये फोर्टीन सेंटीमीटर हो गई। अब कह रहा है कि इनका जो सी एस ए है, surface areas, क्या बोलते हैं उसे, कर्व surface areas, पृष्ठीय क्षेत्रफल, उनका रेशियो फाइंड करना है। तो लिखो छोटी त्रिज्या, छोटी त्रिज्या, इसको हम स्मॉल are मान लेते हैं, लिख लीजिए small R equal seven centimetre. बड़ी त्रिज्या इसको कैपिटल आर मान लीजिए, ये 14 सेंटीमीटर है। आगे क्या दिया है? कह रहा दोनों में रेशियो ज्ञात कीजिए, है ना? तो दोनों में अनुपात लिख लीजिए। इनके पृष्ठीय क्षेत्रफल में अनुपात ज्ञात करना है। तो साथियों जो गोला की पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है, सी एस ए आप सबको पता है कि फोर पाई आर स्क्वायर होता है। तो बड़े वाले त्रिज्या के लिए हम फोर पाई आर को कैपिटल में रखेंगे, इसे आप याद रखना, ठीक है। फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो गया, आर का स्क्वायर इक्वल कैपिटल आर का स्क्वायर। इस आर का मान सात है, इसका मान कितना है बाबू? फोर्टीन है। हल तो सभी कर लेंगे। सेवन इंटू सेवन, ये फोर्टीन इंटू फोर्टीन, सात से काट दो दो आएगा, ये भी आप काट सकते हो दो आएगा, उधर साइड में फोर हो जाएगा, इधर वन ही रहेगा, तो वन रेशियो फोर, यानी आपका आंसर कितना आएगा? वन रेशियो फोर। हो सकता है आपकी बुक में अगर बेटा ये फोर वन दिया हो तब भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है। एनी डाउट किसी को? नहीं ना? जल्दी से लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। बहुत जल्दी करें। पांचवा क्वेश्चन देखिए, ये भी बिल्कुल वैसे है। पीतल से बने एक अर्धगोलाकार कटोरे का आंतरिक व्यास 10.5 सेंटीमीटर है। यदि सोलह रुपये प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर की दर से इसके आंतरिक पृष्ठ पर कलई कराने का व्यय ज्ञात कीजिए। मतलब पेंट कराना है, सिंपल सा बात है भैया। इसका आंतरिक व्यास दिया है, यानी एक गोला है। आ, इसे ऐसे मैं इंट्रोडक्शन बता दे रहा हूँ इसमें। ऐसे क्या है बाबू, ये एक अर्धगोले के आकार का कटोरा है, इसका आंतरिक व्यास यानी ये चीज़ 10.5 है, ठीक है। तो पहले आप इसका सी एस ए निकाल लेना और सी एस ए निकाल करके 100 सेंटीमीटर स्क्वायर की दर सोलह रुपये है, उससे गुणा करके अपना कन्वर्ट कर लेना, आंसर आ जाएगा। ये होमवर्क है, नहीं आएगा तो मैं बता दूंगा, ठीक है। इसमें देखो बहुत सिंपल है, गोले का आपको रेडियस फाइंड करना है जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल दिया है। आप गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र लगाओगे और उसके नीचे 154 रख देना, बराबर एक तरफ सूत्र आ जाएगा और एक तरफ 154 आ जाएगा, हल कर लोगे आ जाएगा। सतवां क्वेश्चन मैं करवा दूं, चलो सतवां मैं करवाता हूँ, दो आप लोग ट्राई करना, नहीं आएगा तो मुझे बता देना, मैं सब बता दूंगा, टेंशन नहीं लेना। चलो बेटा इसको इंग्लिश में पढ़ते हैं, हिंदी में आप नीचे देखो दिख रहा है। The diameter of moon is approximately one fourth of the diameter of the earth. Find the ratio of their surface area. एक बार फिर से सुन लीजिए, कह रहा the diameter of the moon is approximately one fourth of the diameter of the earth, find the ratio of surface area. यानी जो चंद्रमा का व्यास है पृथ्वी के व्यास का लगभग एक चौथाई है, वन अपान फोर है। देन पृष्ठीय क्षेत्रफल का रेशियो फाइंड करना है, अनुपात ज्ञात करना है। लिख लीजिए जो दिया है, फटाफट लिखो, इसमें कुछ दिया तो है नहीं यार, लिखो, मानेंगे। लेट्स Let's diameter of earth is equal one, Hindi में लिखिए, माना पृथ्वी का व्यास बराबर एक। देखो बच्चों बिल्कुल सही है ना, करा वन अपान फोर है। अगर हमने अर्थ का वन माना तो मून का वन अपान फोर होगा। इसे एक काम ऐसे भी कर सकते हो, आ, इसे व्यास मान रहे हो ना बाबू, तो व्यास मान रहे हो तो इसे पृथ्वी का है, वैसे ठीक है सिंपल में लिख दो अभी वन, ठीक है नो प्रॉब्लम। अभी इसमें आपको एक चेंजिंग करना है, वो क्या भाई, व्यास का तो काम लगेगा नहीं, हमें रेडियस का काम लगेगा। तो यहाँ से अगर हम रेडियस निकालेंगे, आर नीचे ई लिख लेना मतलब अर्थ, तो रेडियस इसकी आधी होती है मतलब वन अपान टू हो जाएगी। हाँ, अगर इस व्यास से आप रेडियस निकालोगे, इसका आधा करोगे तो आर यम मतलब मून, तो ये वन अपान एट हो जाएगा। एक बटा चार का आधा कर लेना, एक बटा आठ आएगा, ठीक है, नो डाउट। कह रहा दोनों के सी एस ए में रेशियो फाइंड करिए, पृष्ठीय क्षेत्रफल में अनुपात ज्ञात कीजिए। नीचे फार्मूला लगाओ, लिख लो ratio in curve surface area, चाहे तो लिख लो ऐसे हिंदी में पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात लिखो, पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात बराबर, भाई सिंपल सा बात है, इनका जो सी एस ए का फार्मूला होता है बाबू फोर पाई आर स्क्वायर, क्यों यही होता है ना। लेकिन अर्थ के लिए आप नीचे ई लगाओगे और फोर पाई आर स्क्वायर यहाँ नीचे यम लगाओगे, जिससे दोनों में डिफरेंस जनाई पड़े। फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो गया, आर ई का मान रख दो वन अपान टू और ये वन अपान एट। इनको आप सॉल्व करोगे जब साथियों, क्वेश्चन हटा दो भाई, क्वेश्चन हटा दो रे बाबा, हटा दो ना, ये लो। इनको हल करोगे तो बाहर से बाहर का मल्टीपल अंदर से अंदर का होता है, क्यों भैया यही तो होता बाबू, कुछ और होता है यार। हाँ क्या होगा देखो तो एक बार ट्राई करो, जल्दी करें फास्ट। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, आपको याद दिला दूँ कि आप पढ़ रहे हैं प्रश्नावली 13.4 क्लास नाइन्थ की NCERT मैथ। स्क्रीन पर क्वेश्चन आपको हिंदी में दिख रहा है, मैं इंग्लिश में पढ़ देता हूँ, सुन लीजिए। A hemi spherical bowl, hemi spherical मतलब अर्धगोले के आकार का कटोरा, ठीक है। अ हेमी स्फेरिकल बाउल जैसे वहां बना है, is made of steel 0.25 thick, thick मतलब मोटाई का, ठीक है। The inner radius of the bowl is 5 centimetre, find the outer curve surface area of the bowl. यानी एक कटोरा है जो जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर मोटी स्टील से बना हुआ है। ठीक है भैया, बाबू कितने का बना है? ज़ीरो पॉइंट टू फाइव का बना है। शायद इसमें क्वेश्चन में ओनली फाइव टाइप है ना, ये क्वेश्चन में थोड़ा गलत लिखा गया है। आप ये समझ लो कि कटोरे की जो थिन है वो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव है, नॉट फाइव. तो कहने का ये मतलब है जैसे कोई कटोरा है, कोई बर्तन है, तो उसकी अपनी एक मोटाई होती है। ये आप जानते हो कि नहीं जानते हो ना? कोई बर्तन होगा तो उसकी एक मोटाई होती है। भाई कहते हैं ना बर्तन मोटा है पतला है, रुक जाओ मैं ला के दिखा देता हूँ भगोना। किसी को दिखाना नहीं, इसको चुप्पे से देख लो बस, आराम से ही रखा था मैं दिखा दे रहा हूँ। देखो इसकी एक मोटाई है कि नहीं, जहाँ मैं हाथ लगा रहा हूँ ये आ, ये तो एक इसका रेडियस हो गया जो इसमें भरा जा सके। जैसे मैं इसमें आ, अगर मैं इसमें पेन लगा रहा हूँ देखो तो ये क्या है, ये इसका डायमीटर है वैसे पूरा पूरा, लेकिन अगर आधे से हम इसको नापेंगे बिल्कुल केंद्र से तो ये क्या होगा, रेडियस होगा। ये पूरा पूरा क्या है, डायमीटर है, व्यास है, जितना इसकी लंबाई है, ये क्या व्यास है, ठीक है। तो ये चीज जो है ये क्या मोटाई है, दिख रहा है ना, ये ये क्या मोटाई है, मतलब ये बर्तन जितना मोटा बना हुआ है वास्तव में जितना ऊपर दिख रहा है इतना मोटा नहीं है, क्योंकि किनारा किनारा एक गोला टाइप का लगा, ये मोटा लग रहा है ज्यादा, इतना मोटा नहीं, लेकिन फिर भी इसकी कुछ मोटाई तो है ना, है ना मोटाई। तो वो कितनी मोटाई है, जीरो पॉइंट टू फाइव है। यही चीज है जो मैं घेरा हूँ, जो आपका ये गोला दिख रहा है, समझ रहे हो। तो ये क्या इतना मोटा है, और इसका जो अंदर का रेडियस है वो पाँच सेंटीमीटर है, जैसे अभी मैं आपको दिखाया। यानी ये क्या है बाबू, ये ये आपका फाइव सेंटीमीटर है। तो क्या पूछ रहा है, कह रहा है कटोरे का बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, मतलब जितना बड़ा कटोरा है वो ज्ञात करना है। तो लिख लो, सिंपल है, लिखो आउटर रेडियस, या हिंदी में लिख लो, हिंदी में लिख लो कटोरे की बाहरी त्रिज्या बराबर, कटोरे की बाहरी त्रिज्या बराबर कितना हो जाएगा भाई। देखो सिंपल सी बात है, कटोरे की एक मोटाई है, कटोरे की अंदर अंदर त्रिज्या पांच सेंटीमीटर है, तो बाहरी त्रिज्या कितना हो जाएगी बाबू, five plus zero point two five equal आपका दोनों जुड़ जाएगा तो पाँच दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा। याद रखना, मैंने जो लिखने वाली बात बोला उसे लिख लेना, मैं लिखा नहीं हूँ। यहाँ लिखना कटोरे की बाहरी त्रिज्या बराबर, कटोरे की बाहरी त्रिज्या बराबर outer radius of bowl equal इसे करना। ओके चलो आगे क्या करोगे, लिखो C S A of hemisphere, Hindi medium वाले लिखेंगे कटोरे का बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, कटोरे का बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर C S A of hemisphere, hemisphere कितना होगा, आप बचपन से पढ़ते आए हो टू पाई आर स्क्वायर, भाई टू पाई आर स्क्वायर होता ना हेमीस्फेयर का, अगर स्फेयर होता तो फोर हो जाता है। क्वेश्चन हटाओ, क्वेश्चन हटाओ रे बाबा, क्वेश्चन हटाओ, हट जा भाई।
अबे हट जा, हट गया ना। चलो आवाज़ आ रही मेरी? ठीक है। अब इसमें क्या करोगे भैया, सारे मान रख दो बाबू। दो गुणे पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान आपका five point two five into five point two five, इनको काट दीजिए। सात से आप काटोगे, सात सता उनचास और, अ, सात पाँचे पैंतीस, पचहत्तर आएगा ना। लेकिन दो अंक पर दशमलव लगा था इसलिए यहाँ पॉइंट लग जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव। इन सब का मल्टीपल कर लो, ये फोर्टी फोर आ जाएगा। Forty four into zero point seven five into five point two five आएगा। सब का मल्टीपल कर लो बाबू, आपका one seventy three point two five something आएगा। One seventy three point two five centimetre का स्क्वायर। ये हम लोगों ने एरिया फाइंड किया। अगर वॉल्यूम फाइंड करते तो ये क्यूब में आता, याद रखना। किसी को कोई doubt? No doubt. Question number आपका कहाँ तक हो गया? एट तक हो गया। नाइन क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन थर्टीन पॉइंट फोर का नाइन नंबर देखो जल्दी, इसका स्क्रीनशॉट लो फट से, जल्दी से फटाफट। चलो मेरी फोटो ले लो एक अच्छी सी। हम्म, बढ़िया दिख रहा है। एक बहुत ही अति महत्वपूर्ण सूचना, अगर आप नाइन टेंथ में हैं, बोर्ड परीक्षार्थी हैं, तो बच्चों आने वाली 25 जून 2022 से, अगर ये अभी नहीं बीता है, हो सकता है आप इस वीडियो को बाद में देख रहे हो तो टाइम बीत गया होगा, तो PVRstudy 3.0 चैनल पे ये क्लास चलेगी, ठीक है। PVRstudy इलाहाबाद चैनल से ये क्लासें उस पर ट्रांसफर हो रही हैं, याद रखिएगा। आज ही जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, या फिर आप यूट्यूब पर PVRstudy 3.0 लिख के सर्च कर सकते हैं, मिल जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेजेंट टाइम में चल रही क्लास का समय भी नोट कर लीजिए, स्क्रीन पर दिख रहा है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसमें चार क्लास है, ए बी सी डी, सारा टाइम लिखा है, कौन कौन सी क्लास कब होती है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, ध्यान दीजिए क्या कह रहा है। इंग्लिश में मैं पढ़ूंगा, हिंदी में आप स्क्रीन पर देखिए। अ, भाई नाइन नंबर ले आओ, ये आ गया। कह रहा है संलग्न चित्र में एक लंबवृत्तीय बेलन त्रिज्या आर वाले एक गोले को पूर्णतः घेरे हुए है, तो ज्ञात कीजिए। तीन चीजें ज्ञात करनी है, मैं इसको इंग्लिश में पढ़ के सुना देता हूँ, पहले मैं मतलब समझा दूं। जैसे ये मग्गा है ना मेरा, इसमें हम लोग कपड़ा को भिगो के इसको मिटाते हैं। आज एक सीक्रेट बात बता दे रहा हूँ, हाँ? तो क्या करूं मैं इसमें अगर एक बॉल ला के डाल दूं, गेंदा, जो कि बड़ा सा हो, चारों तरफ से मग्गा को भर ले, ठीक है, समझ रहे हो ना, या रसगुल्ला ला के डाल दें इतना बड़ा वाला, पूरा डिब्बा भर जाए, मुंह में पानी आने लगा, क्लास पीछे जा रही है, रसगुल्ला रहने दो, मीठा हो जाएगा, गेंद मान लो तो पूरा भर जाएगा ना। तो ऐसी स्थिति में बोल रहा है कि गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, find the surface area of sphere. Okay, चलिए दिखाता हूँ।
क्वेश्चन इंग्लिश में सुन लीजिए क्या कह रहा है। कह रहा है a right circular cylinder just enclosed a sphere of radius R, find number first वाला देखिए, surface area of sphere, second curved surface area of cylinder and third ratio of area obtained in first and second. Question एक बार फिर से सुन लीजिए, कह रहा है कि a right circular cylinder just enclosed a sphere of radius R, find number first radius, sorry surface area of sphere and second curved surface area of cylinder and third ratio of area obtained in first and second. हो सकता है मेरा प्रोनाउंसिएशन थोड़ा गड़बड़ हो, लेकिन आप समझ गए होंगे। तो चलिए बनाइए एक ठीक चुप्पे से फिगर। देखो फिगर आपके सामने बन चुका है चित्र, समझिए ये इस तरह से कुछ है। अ, साथ ही मेरे कह रहा है कि इसकी जो रेडियस है आर है, ये क्या आर है, यानी इधर भी आर है, इधर भी आर है, हर तरफ ही आर है ना, है ना। और ये इसकी हाइट मान लो एच है, जो कि कुछ नहीं दिया तो एच होती है, सिंपल सी बात है। हम क्या कह सकते हैं यहाँ पर, हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि जो एच है वो टू आर के बराबर है। बोलो कह सकते हैं कि नहीं भाई, ये एच है, इसी के बराबर ये है, ये आर आर चारों तरफ होगी क्योंकि रेडियस है, हाँ, तो टू आर के बराबर है, सिंपल है, इसमें कोई क्वेश्चन मार्क हो ही नहीं सकता है। हम्म, ओके, आइए क्वेश्चन पे आते हैं। गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। फर्स्ट पार्ट लिख लो बाबू, फट से लिख लो, लिखो सरफेस एरिया ऑफ स्फेयर, लिख लीजिए, मैं लिखूंगा नहीं। सरफेस एरिया ऑफ स्फेयर हिंदी में लिखिए, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर फोर पाई आर स्क्वायर, हम्म, त्रिज्या आर है ना, ठीक है भाई, सिंपल सी बात है यार, इसमें कुछ करना ही नहीं, ये तो सूत्र है। अगर रेडियस आर है, रेडियस आर है तो गोले का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल है वही सूत्र होगा, इसमें कुछ नहीं करना है। फर्स्ट हो गया कंप्लीट। दूसरा लिखो curve surface area of cylinder, पृष्ठीय क्षेत्रफल, ऐसे लिखो बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, आपको पता है कि बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल टू पाई आर एच होता है, तो मान रख दो टू पाई आर, हम्म, क्या क्या रखोगे भाई, एक मिनट यार, खजला का रहा है, रखो फट से। इसमें कुछ दिया है क्या, आर का मान, एच का मान दिया है ना, क्यों भाई, कुछ नहीं दिया है, जो भी दिया है आपके सामने है, थोड़ा सा दिया है। टू पाई ऐसे रहने दो, आर को भी ऐसे रहने दो, हाँ, और एच की जगह पे टू आर रख लो क्योंकि यहाँ पे दिया था, तो ये हो जाएगा आपका फोर पाई आर स्क्वायर. क्यों यही तो बनेगा, बस हो गया ये सेकंड वाला हो गया। एंड थर्ड वाला देख लो बेटा, थर्ड वाला क्या कह रहा है, कह रहा था कि ऊपर जो दोनों आपको मिले हैं एरिया उनका रेशियो फाइंड कीजिए। तो लिख लो इसको भी चाहे तो, रेशियो या अनुपात बराबर ये four pi R square upon four pi R square, ये सब कैंसिल हो जाएगा, वन अपान वन, फाइनल में वन रेशियो वन हम कह सकते हैं। हो गया, डन। तो इस तरह से प्यारे बच्चों पूरा चैप्टर खत्म, समझ रहे हो। Exercise 13.4 इंड हो गया। खुशी की बात है कि कम से कम ये इंड तो हुआ यार, मजा आया कि नहीं? हम्म, the end हो गया। अगली क्लास में आप पढ़ेंगे exercise 13.5, हम्म, पढ़ेंगे ना? ओके, तब तक एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देख लीजिए स्क्रीन पर, बहुत जल्दी दिखाओ भाई, फटाफट, टाइम नहीं है, जल्दी करो भैया, जल्दी है, हट जा। ये क्लास का टाइम है, कौन सी क्लास कब चलती है इसको देख लीजिए, मेरी शक्ल मत देखिए, जिन लोग का उधर छूट रहा था वो भी देख लें उधर साइड में, ठीक है, देख लिए। अगला देखो, ए रुक जा, 25 तारीख से एक चेंजिंग हो रही है, अगर आप इस वीडियो को 25 के पहले देख रहे हैं तो देख लीजिए, ये है आपकी क्लास है PVRstudy चैनल नंबर 3 पे जा रही है, ठीक है, तो वहीं पे मिलेंगी। मिलते हैं फिर अगली क्लास में। अगर आपने हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तुरंत PVRstudy सर्च करके सब्सक्राइब करें, फेसबुक पे फॉलो करें, इंस्टाग्राम पे फॉलो करें, जिससे आप हर प्रकार की अपडेट को पाते रहें, पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। आपको बेस्ट ऑफ लक, बहुत बहुत धन्यवाद। क्लास को शेयर करके जाइएगा, लाइक जरूर करिए।